नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। कल का प्रश्न था कि निम्न संगठनों को उनकी स्थापना वर्ष के आधार पर पहले से अंतिम के क्रम में सजाएं। पहला ब्रिक्स, दूसरा शंघाई सहयोग संगठन, तीसरा एशियाई विकास बैंक और चौथा सार्क। ब्रिक्स इसकी स्थापना हुई है 2006 ईस्वी में, शंघाई सहयोग संगठन इसकी स्थापना हुई है 2001 ईस्वी में, एशियाई विकास बैंक इसकी स्थापना हुई है 1966 ईस्वी में और सार्क इसकी स्थापना हुई है 1985 ईस्वी में। तो इस प्रकार सही जवाब है ऑप्शन ए 3 4 2 1। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है कास्ट्स काउंट। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप और उनके अभिकल्पन तथा कार्यान्वयन के कारण उत्पन्न विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है जातिगत जनगणना। मामला यह है कि तमिलनाडु सरकार के द्वारा तमिलनाडु में जातिगत डेटा के संग्रह के लिए एक आयोग की स्थापना का निर्णय लिया गया है। इसका क्या कारण है? इसका कारण है कि तमिलनाडु के वेनियार समुदाय के द्वारा शिक्षा और सरकारी नौकरी इन दोनों में अलग से 20% आरक्षण की मांग की जा रही है। ऐसा नहीं है कि वेनियार समुदाय को आरक्षण नहीं मिल रहा है। वेनियार समुदाय ने आरक्षण की मांग को लेकर उन्नीस सौ सतासी अठासी में हिंसक प्रदर्शन किए थे और इस हिंसक प्रदर्शन का परिणाम यह हुआ था कि राज्य सरकार ने 20% आरक्षण देने का फैसला लिया और 20% आरक्षण देने के लिए अलग से अत्यंत पिछड़ा वर्ग नामक एक नया वर्ग बनाया। परंतु वेनियार समुदाय इस व्यवस्था से नाखुश हैं, क्योंकि अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत तमिलनाडु में 100 से अधिक जातियां हैं। संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि यह दुखद है कि आरक्षित वर्ग के अंदर अगर कोई जाति उसी आरक्षित वर्ग में शामिल अन्य जातियों से प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाती है तो राजनीतिक दबाव बनाकर अलग से केवल अपनी जाति के लिए आरक्षण की मांग करने लगती है। तो चलिए, बात कुछ भी हो, जो प्रस्तावित आयोग है उस आयोग की गणना केंद्र सरकार के द्वारा दशकीय जनगणना से एकदम भिन्न है। तमिलनाडु के सरकार के द्वारा प्रस्तावित आयोग का कार्य होगा कि जातिगत डेटा संग्रह की विधि का परीक्षण करना और फिर इस परीक्षण के आधार पर सर्वे करना और अंत में इस सर्वे से संबंधित रिपोर्ट सरकार को सौंप देना।
यह बात सही है कि सभी जातियों के सामाजिक और शैक्षिक पिछड़ेपन का आकलन अपने आप में एक बड़ी चुनौती है। भारतीय जनगणना की अगर हम बात करें तो 1931 के बाद से जातिगत जनगणना को जनगणना के कार्यक्रम में शामिल नहीं किया गया है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के विवरण को शामिल करना यह एक अपवाद है। हालांकि केंद्र सरकार ने जनगणना 2011 में सामाजिक आर्थिक डेटा के साथ जातिगत डेटा को भी शामिल करने का प्रयास किया। इसका उद्देश्य यह था कि समाज में मौजूद वंचना और पिछड़ेपन के स्तर का व्यापक आकलन करना, परंतु संग्रहित डेटा की विश्वसनीयता में कमी या राजनीतिक एवं चुनावी संवेदनशीलता के कारण सामाजिक आर्थिक जातिगत जनगणना के अंतर्गत जो जातिगत जनगणना का भाग था उसे सार्वजनिक नहीं किया गया। अब हमें यह पता है कि सुप्रीम कोर्ट भी लगातार राज्यों से यह मांग कर रही है कि राज्यों के द्वारा जातिगत आधार पर जो आरक्षण दिया जा रहा है तो विभिन्न जातियां जो इस आरक्षण से लाभान्वित हो रही हैं उनकी सही संख्या का प्रदर्शन राज्य करे। इस तरीके से जातिगत जनगणना तमिलनाडु की सरकार को उनहत्तर प्रतिशत आरक्षण के प्रावधान को भी एक मजबूत आधार देगी। भारत में कुछ जातियां जिनका या तो चुनाव के कारण महत्व है या उनकी अपनी संख्या के कारण महत्व है, ये जातियां वर्ग और समुदाय पर आधारित जो कार्यक्रम चलाए जाते हैं उन कार्यक्रमों से नाराज हैं। यही कारण है कि गुज्जर, जाट, पाटीदार और वेनियार अलग से आरक्षण की मांग कर रहे हैं। देखिए, जातिगत जनगणना की पहल अच्छी है अगर इसका उपयोग चुनावी दांव पेच के रूप में ना किया जाए, और जातिगत जनगणना से विभिन्न जातियों में मौजूद पिछड़ेपन का सही आकलन संभव हो पाएगा और इससे सामाजिक न्याय के लक्ष्य को प्राप्त करना भी आसान हो जाएगा। अंततः जाति विहीन और समानता आधारित समाज का निर्माण राज्य का एकमात्र लक्ष्य होना चाहिए। तो इस प्रकार हमने इस संपादकीय में तमिलनाडु सरकार के द्वारा जातिगत जनगणना के लिए एक आयोग के गठन का जो निर्णय लिया गया है उस पर चर्चा की। अब हम चर्चा करते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है a safety net for farmers, और यह आर्टिकल जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय कृषि एवं संबंधित मुद्दा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। अब हमें यह पता है कि 27 सितंबर को राष्ट्रपति के द्वारा तीनों कृषि कानूनों पर अपनी सहमति दी गई। ये तीन कृषि कानून हैं कृषक सशक्तिकरण व संरक्षण कीमत आश्वासन कृषि सेवा पर करार विधेयक 2020, कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020 और आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020। नया कृषि कानून पुराने कृषि कानूनों में परिवर्तन करता है और नया कृषि कानून कृषि उत्पादों की बिक्री, भंडारण और कीमत से संबंधित है। नए कृषि कानून के अंतर्गत निजी व्यापारियों को इस बात की अनुमति दी गई है कि भविष्य की बिक्री के लिए सामान्य समय में, मतलब जब अकाल, सूखा या उच्च मुद्रा स्फीति की स्थिति नहीं हो, तो आवश्यक वस्तुओं का भंडारण बिना किसी ऊपरी सीमा के कर सकते हैं, जो पहले केवल सरकार के द्वारा अनुमति प्राप्त एजेंट ही कर सकते थे। अब इन नए कृषि कानून को लेकर सरकार का यह दावा है कि नया कृषि अधिनियम भारतीय कृषि में एक जल विभाजक क्षण है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि इसके बाद कृषि क्षेत्र में आमूल चूल सकारात्मक परिवर्तन दिखेंगे और नए कृषि अधिनियम कृषि एवं कृषकों को मध्यस्थों के चंगुल से छुटकारा दिलाएगा। जबकि ठीक इसके विपरीत कृषक यूनियन और ग्रुप को चिंता इस बात की है कि भविष्य में एमएसपी समाप्त हो जाएगा। वह क्यों? वो इसलिए क्योंकि नए कृषि अधिनियम में एमएसपी की चर्चा नहीं की गई है। मतलब ये कि एपीएमसी के द्वारा संचालित मंडियों में अनाज की बिक्री की जो निश्चितता अभी बनी हुई है वह समाप्त हो जाएगी। इसका अर्थ है कि कॉरपोरेट शोषण बढ़ जाएगा। मतलब ये कि कॉरपोरेट किसानों का शोषण करेंगे। कृषक यूनियन और ग्रुप की आशंका इस बात की भी है कि रेगुलेशन के अभाव में कृषि का कॉरपोरेटाइजेशन हो जाएगा, क्योंकि एग्री बिजनेस फर्म्स प्रभावित करेंगी। किसको? एक तो बाजार की स्थिति को प्रभावित करेंगी जो संबंधित है फसलों की कीमत से। मतलब यहां पर यह है कि फसलों की जो कीमत तय होगी खरीदने और बेचने की, वह एग्री बिजनेस फर्म्स के अनुसार तय की जाएंगी। और दूसरा कि कृषि करार जो किसानों और एग्री बिजनेस फर्म्स के बीच में होगी तो उसकी जो शर्त होगी वह उन्हीं के अनुसार होगी। मतलब यहां पर यह है इससे छोटे कृषकों का शोषण होगा। कृषकों की जो आशंका है वह निराधार नहीं है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि रिलायंस ने 2017 ईस्वी में यह घोषणा की थी कि भविष्य का जो उसका रोड मैप है वह तीन क्षेत्रों पर आधारित है, कृषि, शिक्षा और स्वास्थ्य देखभाल। वहीं अगर अदानी ग्रुप्स की हम बात करें तो अदानी ग्रुप कृषि क्षेत्र में बड़े पैमाने पर निवेश कर रहा है, जैसे एग्री बिजनेस इंफ्रास्ट्रक्चर में grain storage handling transport network के विस्तार में अदानी ग्रुप का निवेश है और दूसरा अदानी विल्मर ज्वाइंट वेंचर जो फूड कमोडिटी से संबंधित है। और आशंका इसलिए भी निराधार नहीं है कि 2017 ईस्वी में प्राकृतिक आपदा से फसल की सुरक्षा के लिए सरकार के द्वारा जो फसल बीमा योजना को प्रारंभ किया गया उसे रिलायंस को सौंप दिया गया। जाने माने पत्रकार पी साईनाथ ने यह खुलासा किया है कि फसल बीमा योजना से कृषकों को लाभ की प्राप्ति नहीं हो पा रही है। अब सवाल यहां पर यह है कि कृषि का उदारीकरण क्यों?
जबकि ज्यादातर देशों की सरकारों के द्वारा कृषि क्षेत्र को सब्सिडी दी जा रही है। अगर हम अमेरिका की बात करें तो इस वर्ष कृषि क्षेत्र को 46 बिलियन डॉलर की सहायता मिलेगी और यह मदद अमेरिका के कुल कृषि आय का 40% है। वहीं यूरोपियन यूनियन के द्वारा सामूहिक कृषि नीति के अंतर्गत 2006 ईस्वी से कृषि क्षेत्र को औसतन 54 बिलियन यूरो की सहायता दी जाती है। अगर भारतीय कृषकों को राज्य का समर्थन नहीं मिलेगा तो स्थिति और बदतर हो जाएगी। क्यों? इसलिए एक तो भारतीय कृषकों को बाजार नियम का ज्ञान नहीं है, मतलब यह कि बाजार के नियम से वो पूर्ण परिचित नहीं है, और दूसरी बात यहां पर यह कि किसान एवं कृषक इन दोनों का व्यावसायीकरण अभी तक नहीं हुआ है। दसवीं कृषि जनगणना जो 2015-16 से संबंधित है, इसके अनुसार सीमांत एवं छोटे किसान जिनके पास दो हेक्टेयर से कम की जमीन है, उनकी संख्या है संपूर्ण कृषक का छियासी प्रतिशत, और अगर संख्या की बात करें तो यह संख्या है 126 मिलियन की। तो ये सीमांत और छोटे किसान, इनकी इतनी क्षमता नहीं है कि ये अपने उत्पाद को दूसरे राज्य में बेच सकें। और सीमांत एवं छोटे किसान इस स्थिति में नहीं है कि एग्री बिजनेस फर्म्स के द्वारा जो डील संबंधी प्रस्ताव उनके समक्ष रखा जाएगा वो उसे स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि एक तो उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि जो भी राशि उनके समक्ष रखी जाएगी वह राशि उन्हें बड़ी लगेगी। और दूसरी बात यहां पर यह, सीमांत एवं छोटे किसानों को बाजार की वास्तविक स्थिति का ज्ञान नहीं है। तो इसका क्या अर्थ है कि कृषि के आधुनिकीकरण के नाम पर इन्हें समाप्त कर देना चाहिए। और यहां कृषि के आधुनिकीकरण का क्या अर्थ है? भूमि का संकेंद्रण या एकत्रीकरण और कृषि का मशीनीकरण। हाँ, यहां एक अच्छा विचार यह हो सकता है कि कृषि करार के द्वारा सीमांत एवं छोटे किसान अपनी जमीन को कॉरपोरेट सेक्टर को तब सौंप सकते हैं जब औद्योगिक क्षेत्र के द्वारा उन्हें रोजगार का प्रस्ताव दिया जाए। परंतु द्वितीयक क्षेत्र की स्थिति तो खुद खराब है, क्योंकि देश के कुल रोजगार में द्वितीयक क्षेत्र का योगदान 26% के आसपास है, जबकि कृषि क्षेत्र का योगदान कुल रोजगार में 41% है। और द्वितीयक क्षेत्र में जो रोजगार की स्थिति है वह लंबे समय से उसी स्थिति में बनी हुई है। अगर हम तृतीयक क्षेत्र की बात करें तो तृतीयक क्षेत्र की इतनी क्षमता नहीं है कि वह पर्याप्त रोजगार का सृजन कर सके। उसका कारण यहां पर यह है कि एक, इस क्षेत्र में रोजगार के लिए उच्च कुशलता का होना अनिवार्य है, और दूसरा, तृतीयक क्षेत्र का विस्तार तब होता है जब प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र का भी विस्तार हो। शहरों में रहने वाले प्रवासी मजदूरों की क्या स्थिति है, इसका खुलासा तो कोरोना महामारी ने कर दिया।
क्योंकि कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए जब देशव्यापी स्तर पर लॉकडाउन की घोषणा की गई तो फैक्ट्रियां भी बंद हुई। फैक्ट्रियों के बंद होने के कारण उन फैक्ट्रियों में काम करने वाले मजदूरों के समक्ष रोजगार की समस्या उत्पन्न हुई। मजदूरों के पास बचत की कमी थी। बचत में कमी के कारण लॉकडाउन की उस स्थिति में मजदूरों के लिए एक दिन भी शहर में रुकना संभव ना हो सका। इसके कारण मजदूर बड़ी संख्या में अपने राज्य और अपने जिले की ओर वापस होने लगे, जिसे रिवर्स माइग्रेशन के रूप में जाना जाता है। और अगर छियासी प्रतिशत सीमांत और छोटे कृषक अपनी जमीन को छोड़कर उस शहर में रहते हैं तो फिर क्या उन्हें बिना रोजगार के उस शहर में रहना चाहिए? और वो भी तब जबकि प्रति व्यक्ति संसाधन के मामले में ग्रामीण भारत और शहरी भारत में अंतर बढ़ा है। तो ऐसी स्थिति में बुद्धिमत्तापूर्ण कार्य यह होगा कि सरकारी व्यय में वृद्धि हो, सरकारी व्यय में वृद्धि हो कृषि अवसंरचना में और कृषक आय समर्थन में। हालांकि केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा कृषकों के आय समर्थन से संबंधित योजनाओं को चलाया जा रहा है, जैसे रायथु बंधु योजना तेलंगाना सरकार के द्वारा और कृषि जीविका योजना उड़ीसा सरकार के द्वारा। और यह भी निश्चित किया जाए कि एमएसपी से नीचे फसल की खरीद नहीं होगी। यहां एक महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि किसानों से संबंधित जो समस्या है वह केवल मुद्रा नहीं है और उसका समाधान भी केवल मुद्रा नहीं है। कृषि को सतत रूप से बनाए जाने की आवश्यकता है। इसके लिए सरकार आंध्र प्रदेश में चलाया जा रहा सामुदायिक प्रबंधन कृषि मॉडल को प्रेरणा के रूप में अपना सकती है, जिसमें स्थानीय उत्पाद, पारिस्थितिकीय सतत आगत और मृदा स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर कृषि उत्पादन की प्रक्रिया को अपनाया जा रहा है। और यह जो मॉडल है आंध्र प्रदेश का, यह ना केवल अपनी प्रकृति में लचीला है, बल्कि इसकी प्रकृति जैव विविधता पर आधारित है, जिसका प्रमुख लक्ष्य है किसानों को सुरक्षा प्रदान करना। इस प्रकार इस आलेख के द्वारा हमने यहां पर यह देखा कि नए कृषि अधिनियम को लेकर किसानों के मन में किस प्रकार की आशंका है, ये आशंका निराधार है या उसका कोई आधार है, और सरकार के समक्ष क्या बेहतर विकल्प हो सकते हैं। ये रहा आज का प्रश्न कि पदोन्नति में आरक्षण निम्न में से किस अनुच्छेद से संबंधित है। चार ऑप्शन है, option A sixteen four, option B sixteen four A, option C sixteen four B, option D sixteen five. दूसरा प्रश्न, क्या जातिगत जनगणना की प्रक्रिया को अपनाए जाने की आवश्यकता है? अपना मत स्पष्ट करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.